ओके हलो व्रीवान यार बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ आपके लिए वापिस आ रहे हैं यहां पर यार सेंटर इन्युवस्टी पंजाब का जो है यहां पर सारी कट आफ आचुकी है कट आफ वन और कट आफ टू आचुकी है बहुत सारे बच्चों के डौट्स आ करनी है क्या प्रोसेस है मतलब पूरा बता रहूंगा सेंटर इन्युवस्टी पंजाब के बारे में यहां पर में सभी कोर्सेज और सभी के आयारे में यहां पर मैं इंफॉर्मेशन दे रहा हूंगा और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजे ब आती है तो टेलीग्राम चैनल जरूर जोइन करेंगे लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दोनों के दे रखते हैं बाकी यार बात करेंगे पंजाब इनवस्टी की तो आप देख सकते हैं पंजाब इनवस्टी की अगर वेब पेज पे आप जाएंगे यहां पर आपको मिल ज लिस्ट निकाल दी धी चार अगस्त तक आप कर सकते थे हैं आज लिस्ट आ हीये तरी center universities की भी कुछ इसी तरह से conditions रहेंगे program देखो होगा क्या merit list आएगी program wise merit list will be prepared ठीक है merit list आने के बाद आपको क्या करना होगा fees payment करना होगा अगर आप fees payment नहीं करते हैं और अगर submit नहीं करते हैं admission की fees, fees payment नहीं करते हैं तो आपकी seat cancel मानी जाएगी और दूसरे student को आपकी seat दे दी जाएगी ठीक है अगर आप किसी category से हैं तो आपको अपने category का भी ध्यान रखना है वो certificate वगर अभी आपको upload करने हैं और maintain करने हैं latest हो कोशिश करो ठीक है तो आपको बता दिया 3rd cut-off कब आएगी 8 तारिक को 3rd cut-off list यहां पर आ रही होगी और जिसकी fees payment आपको 10 तारिक को करने होगी ठीक है और ऐसे round 4 और round 5 के बारे में इहां पर इन्होंने दे रखा है और 16 तारिक को इनका counselling complete हो रहे लिस्ट 1 के बारे में अगर मैं बात करूं लिस्ट 1 तो अब आप देख चेक कर सकते हैं यहां पर कि क्या cut-off गई ठीक है और इसमें जो बच्चों ने जिन्हों ने admission लिया है उन्होंने fees payment कर दी है ठीक है और अगर आप category के हैं तो जरूर अपना certificate के बारे में ध्यान लखेंगे कि अपना certificate आपको maintain करना है ठीक है एक चीज़ और बात है कि आपको 16 तारीक को युनिवस्टी और पंजाब में पहुंचना है ठीक है ठीक है तो cutoff 1 यहाँ पर आप देख सकते हैं with marks इन्होंने दिया हुआ है marks कितने कितने आये थे और क्या-क्या cutoff यहाँ पर रही है इन्होंने सब mention कर रखा है यह आप list पूरी देख सकते हैं मैं आपको link जो है provide करवा दूँगा description box list two second list आई चार पांस तारिक को ठीक है पांस तारिक को second list आई और आप देख सकते हैं साथ अगस्तक आप इसकी form fill up कर सकते हैं ठीक है eligibility criteria आपको maintain करना होगा चेक आउट कर लेना है एक बार इनकी website पर जाकर और सीवसेट पीजी की website पर जाकर ठीक है अगर आपका कोई certificate है तो वो भी आपका latest होना चाहिए maintain आपको करना है ठीक है बाकी इन्होंने कह रखा है कि भाई eligibility होगी तभी admission होगा बिना eligibility और documents के नहीं होगा सब्सक्राइब करना है तो सबसे पहले क्या करना है आपको फीस पेमेंट करनी है वो सब्जेक्ट वाइस होगा आपको पंजाब इन्वस्टी की website पर मिल जाएगा और साथ तारीक के 11 वजए से पहले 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 इसा नहीं है 12 वजए करो वही है 11 वजए से पहले पहले सुबह के 11 वजए ठीक है यानि कि आप 6 तारीक ही मानिए कल कल का ही दिन है आपके पास फीस देने के लिए ठीक है तो 6 तारीक तक ही मानगे चलिए तो इसलिए यार यह बहुत information important है urgent समझीए तो जाधा से जाधा लो मैं लिंक जो है प्रोवाइड कर दूँगा तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर रहा है तब ही आप इस ड्राइब लिंक को open कर पाएंगे और आपको सारी information यहाँ पर मिल पाएगी इसका लिंक भी description में आपको मिल जाएगा ठीक है बाकि आप लोग मुझे नहीं जा सकते हैं UGC net में भी बहुत अच्छे educators हैं जिनको आप जॉइन करके अपने dreams पूरे कर सकते हैं UGC net क्रैक करके assistant professor बनने के आप एस 10 code लगाकर आप maximum offer जितना चल रहा होगा आप ले सकते हैं तो आपको मिलते हैं next video में तब तक video को like channel को subscribe आज शाम को दो important video इस channel पे आ रही हो होंगी channel को subscribe करके रखेंगे आपके लिए ही important है मिलते हैं next video